मित्रों नमस्ते, आइए हम Balram Chaurasia BL knowledge point में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो आज के वीडियो में हम लेके आए हैं भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत। तो चलिए शुरू करते हैं। आजादी से पहले भारत शासन अधिनियम 1935 जो एक संविधान का कार्य कर रहा था, उसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। जब आजाद देश के लिए संविधान बन रहा था तो नए संविधान के लिए 1935 अधिनियम के तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद में से 250 अनुच्छेद को सीधे हूबहू शब्दों में रख लिया गया। अब चूंकि भारत के लिए एक विस्तृत संविधान बनाना था, इसके लिए विभिन्न देशों के संविधान का अध्ययन करना शुरू हुआ। इस क्रम में संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान का जब अध्ययन हो रहा था तो उसमें से जो है मौलिक अधिकार का प्रावधान, न्यायिक पुनरावलोकन, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, निर्वाचित राष्ट्रपति, उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, उच्चतम तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की विधि, वित्तीय आपात कैसे लगता है, ये सब प्रावधान जो है अमेरिका के राष्ट्र, अमेरिका के संविधान से लेकर अपने भारतीय संविधान में लिखा गया और उसको प्रयोग में लाया गया। दूसरा है ब्रिटेन के संविधान से संसदात्मक शासन प्रणाली को लिया गया। संसद का निर्माण कैसे होता है, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, ऐसे ये प्रावधान ब्रिटेन के संविधान से है। एकल नागरिकता, चाहे आप किसी राज्य के आप हैं, लेकिन सबसे पहले भारत के नागरिक हैं, भारत आपको एकल नागरिकता प्रदान करता है। विधि निर्माण की प्रक्रिया, विधि निर्माण कैसे बनता है, नियम कैसे बनता है संसद में, जिसकी प्रक्रिया जो है ब्रिटेन के संविधान से लेकर भारतीय संविधान में लिखा गया। आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक सिद्धांत को लिया गया। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की व्यवस्था कैसे होती है, इसको लिया गया। राष्ट्रपति राज्यसभा में बारह साहित्य, कला, विज्ञान तथा समाज सेवा में प्रख्यात व्यक्तियों का नियुक्ति करता है, ये आयरलैंड के संविधान से लिया गया। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रस्तावना के भाषा, जब आप संविधान पढ़ते हैं उसमें लिखा है हम भारत के लोग भारत को, ये भाषा जो है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया। समवर्ती सूची जिस पर राज्य और केंद्र दोनों का अधिकार होता है, इसको लिया गया ऑस्ट्रेलिया से। केंद्र राज्य संबंध तथा केंद्र और राज्य में शक्ति का विभाजन कैसे हो, संसदीय संसद को विशेष अधिकार प्राप्त है, इसकी व्याख्या ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लेकर भारतीय संविधान में रखा गया। जर्मनी के संविधान से आपात के दौरान राष्ट्रपति आपके मौलिक अधिकारों को कैंसिल कर सकता है, ये प्रावधान जर्मनी के संविधान से लेकर भारत के संविधान में रखा गया। अब है कनाडा के संविधान से संघात्मक विशेषताएं लिया गया और शीर्ष शक्तियां केंद्र के पास प्राप्त, पास होती है, इसको लिया गया। राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होती है, ये कनाडा के संविधान से लेकर भारतीय संविधान में रखा गया। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से आपको संविधान संशोधन की प्रक्रिया रखा गया कि जो है संविधान के मूल ढांचा को ध्यान में रखते हुए उसमें थोड़ा बहुत संशोधन होगा, ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान दिया आपको। रूस से मौलिक कर्तव्यों को लिया गया। जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को लिया गया। तो आज के वीडियो में हम इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।